अफसरों वाला गांव, यानी इसका मतलब है कि एक ऐसा गांव जहां हर घर में है IAS और IPS Officer. एक परिवार तो ऐसा भी है जहां पांच IAS अधिकारी हैं। जी हां, भारत में सबसे ज़्यादा IAS और IPS देने वाला ये गांव उत्तर प्रदेश के Jaunpur जिले में मौजूद है। इस गांव का नाम मोधापट्टी है और इसे अफसरों का गांव भी कहा जाता है। Jaunpur जिले के मोधापट्टी में सिर्फ पिचहत्तर परिवार हैं और सैंतालीस IAS और IPS Officer हैं। ये अधिकारी अपने राज्य सहित पूरे देश में सेवा देते हैं। दिलचस्प बात तो ये है कि आज़ादी के वक्त से पहले इस गांव के लोग प्रशासनिक सेवा में कार्यरत रहे हैं और आज भी वही परंपरा जारी है। यूपी के Jaunpur जिले के अंतर्गत आने वाली मोधापट्टी गांव जिला मुख्यालय से सिर्फ 11 किलोमीटर दूर बसा है। इस छोटे से गांव में सिर्फ पिचहत्तर घर है और हर घर में एक या दो IAS-IPS Officer है और न सिर्फ प्रशासनिक अधिकारी बल्कि देश विदेश की बड़ी संस्था में पदस्थ हैं। कई लोग वैज्ञानिक और इंजीनियर, चार्टर्ड अकाउंटेंट भी हैं। इस गांव में जब कोई तीज त्यौहार पड़ता है तो देश भर में सेवा दे रहे माधोपट्टी गांव के अधिकारी परिवार के साथ त्यौहार मनाने के लिए आते हैं। दिवाली में तो रंग बिरंगी लाइटों से ज़्यादा नीली बत्ती वाली गाड़ियां दिखाई देती हैं। वाकई एक गांव में इतने सारे IPS IAS का होना बड़ी बात है। इस गांव की आबादी सिर्फ 800 लोगों की है और सैंतालीस लोग IAS-IPS हैं। मोधापट्टी गांव में एक परिवार ऐसा भी है जहां सबसे ज़्यादा IAS अधिकारी पैदा हुए हैं। ये अपने आप में एक बड़ा रिकॉर्ड है। साल उन्नीस सौ पचानवे में परिवार के बड़े बेटे विनय सिंह ने सबसे पहले सिविल सर्विसेज की परीक्षा पास की थी। रिटायरमेंट के पहले वह बिहार के मुख्य सचिव बन चुके थे। वहीं भाई छत्रपाल सिंह, अजय कुमार सिंह भी साल उन्नीस सौ चौंसठ में IAS बने थे। इसके बाद परिवार के सबसे छोटे भाई शशिकांत सिंह साल उन्नीस सौ अड़सठ में IAS बने और शशिकांत के बेटे यशस्वी सिंह लाल 2002 में IAS बने। उन्होंने पूरे देश में इकतीसवीं रैंक हासिल की थी। गांव की बेटियों ने भी सिविल सर्विस की परीक्षा पास कर अधिकारी बनी हैं। आशा सिंह, उषा सिंह, इंदु सिंह और सरिता सिंह भी एक ही परिवार से नाता रखती हैं और सभी अधिकारी हैं। माधोपट्टी गांव का पहला IAS अफसर साल 1914 में माधोपट्टी गांव को पहला IAS अफसर मिला था। उनका नाम मुस्तफ़ा हुसैन था। वह साल 1914 में डिप्टी कलेक्टर बने थे। वहीं देश की आज़ादी के बाद साल उन्नीस सौ बावन में बावन में इंदु प्रकाश सिंह पहले IAS बने थे, जो फ्रांस सहित कई देशों के राजदूत थे।